आज 8 October 2005 के zalzala को याद करती है पूरी कौम। वैसे तो आज 8 अक्टूबर का दिन है, लेकिन ये दिन पाकिस्तानियों के लिए एक याद का दिन होता है कि यार इस दिन zalzala आया था, और zalzala भी ऐसा जो कि दुनिया की तारीख का शदीद तरीन zalzala था। इस zalzala के नतीजे में लाखों लोग बेघर हो गए थे, लाखों लोगों के का नुकसान हुआ था, लाखों लोगों के माल का नुकसान हुआ था, मवेशियों का नुकसान हुआ था, गांव के गांव जो है वो सफ़ा हस्ती से मिट गए। और उसके अलावा दोस्तों 2005 का zalzala, इससे हज़ारों लोग लोगों की अमवात हुई। आपको याद दिला दूं कि ये सुबह का वक्त था कि ये zalzala आया और उसके बाद रात को तो आराम से सारी ज़िंदगी चल रही थी, रवां दवां थी, लेकिन सुबह होते ही ज़िंदगी रुक गई, क्योंकि किसी का बाप, किसी का बेटा, किसी की बहन, किसी का पूरा घर उजड़ गया था। आपको मालूम है कि ये जो है मेन जो गांव इससे मुतासिर हुए थे, आज़ाद कश्मीर के गांव इससे ज़्यादा मुतासिर हुए थे। उसके अलावा के पी के में भी ये महसूस हुआ था zalzala। तो दोस्तों आज 2005 के zalzala को हम याद कर रहे हैं और ये zalzala आपको इसी तरह ये इस बात को याद रखनी चाहिए, ज़िंदगी में ये सबक देता है कि ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं और मुश्किलात के बाद आसानी होती है। आज फिर से वो गांव आबाद हो गए, लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि हम ज़िंदगी में क्या कर रहे हैं। कोशिश करें किसी का दिल ना दुखे, क्योंकि आपको नहीं पता कि आने वाली सुबह आपको मिलती है या नहीं मिलती। बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने सालों साल ये सोचा होगा कि यार हम ये करेंगे, जिन्होंने प्लानिंग की होगी लंबी कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम इधर घर बनाएंगे, हम बाहर जाएंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब वो सुबह उठे तो वो इस दुनिया ही में नहीं थे। वो प्लानिंग क्या करते हैं। तो इंसान को लंबी प्लानिंग नहीं करनी चाहिए, बस अल्लाह का शुक्र अदा करते रहिए और अपने आप को बिल्कुल क्लियर रखिए कि आपके अमाल बिल्कुल क्लियर रहें, कि आपको जो है वो बिल्कुल किसी से जो है आपको ताल्लुकात नहीं तोड़ने। और हर चीज़ बस 2005 का zalzala आपको यही याद दिलाता है कि भाई लोगों से अपने मामलात अच्छे रखें। और उसके अलावा उम्मीद करता हूँ कि पूरी कौम जो है आज 2005 के अक्टूबर 2005 को जो zalzala आया था आ, उनके लिए दुआएं कीजिए, हम भी उनके लिए दुआ कर रहे हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मुकाम अता फ़रमाए सबको। मुझे मेरे माँ बाप को अपनी दुआओं में याद रखिएगा, आपके माँ बाप के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह हाफिज़।